पूछा था कि आपने तो भौत कुछ प्राप्त किया है, सब कुछ जाना है, थोड़ा हमें भी बतलाईए, तो बुद्ध कहते हैं कि जितना भी मैंने जाना है, उसरफ ऐसे ही है, जैसे प्रत्वी में से कोई एक कण को मैंने जान लिया हो, ये अनन्त को, ये परमेश्वर को क कोई नहीं जान पाया है, ये अनन्त है, अखंड है, अचेद है, अभेध है, अध्वैतम अच्चुतम अनाधिम अनन्त रूपम, आध्यम पुरान पुरसम, नवयोवनम्च, वेदेसु दुरलवम, आत्म भाक्तो, गुविन्दमादि पुरुशम, तमावं भयामी, वेदेसु दुरलवम, उन्हें जानने के लिए चलोगे, तो कभी नी जान पाओगे, सु दुरलवम, वेदेसु दुरलवम, एदुरलवम आत्म भाक्तो, लेन आत्म भाक्तो यानि जो भगवान के परम प्रेमी भाक्त हैं, अर्जुन जैसे, ओधव जैसे, प्रलाद माहराज जैसे, ध्रुउ माहराज जैसे, अधुरलवम, उनके लिए अधुरलव है, उनको भगवान को समझ पाना बड़ा सरल है, क्यों? प्रेम आत्म भक्त हो क्योंकि प्रेम ही भक्त है प्रेम बड़ी चीज़ है प्रेम से ही परमेशर को जाना जा सकता है और कोई कारण नहीं है कि शास्त्रों से ज्यान से ज्यान से जानने की कौशिश करी तो व्यर्थ हो जागा भगवान को तो प्रेम से ही जाना जा सकता है प्रेम को ही भक्ती कहा है भक्ती विलोच नेन प्रेमाजन चुरिता भक्ती विलोच नेन भक्ती बरे नेत्र होनी चाहिए भक्ती के चक्षु होनी चाहिए प्रेम के चक्षु तब उनकी पहचान होती है जल्दी से पहचान होती है फिर वो जर्रे जर्रे में नजर आते हैं जर्रे जर्रे में है जांकी भगवान की किसी आँख वाले ने इसकी पहचान की वो छोटी छोटी चिडियों में भी वो ही बसा हुआ है फूलों में उसी की गंद है सूर्ये में उनीका प्रकाश है जल सरोतों में जल में स्वाद वोई है अगनी के रूप वोई है वायू के इसपर्ष वोई है आकाश में जो शब्द गुंसता है वो स्वेम भवान ही है यह भवान के कलाएं हैं विभूतियां है भवान ने कहा कि वेदों में रिगवेद मैं हूँ लेएं कभी हम यह उठा के नहीं देखते हैं जल सरोतों में गंगा मैं हूँ आज वेग्यानी के इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि संसार के जितनी भी नदिया हैं उनसे 25 गुणा अधिक ऑक्सीजन गंगा के जल में है इसलिए उसका महत्व है यह विदेश के वेश्टन कंट्रीज के वेग्यान साइन्टिस्ट ने इस बात को प्रूफ किया है लेकिन हमारे शास्त्र अनाधिकाल से कहते चले आ रहे हैं कि गंगा बगवान विश्णु के चर्णों का धोया हुआ जो चर्णा मरत है वो जल है जो ब्रह्मा जी ने अपने कमंडल में रखा था और भागी रत के प्रार्तना करने पर उस में से कमंडल में से एक धार जमीन प्राही वो गंगा है उसका मैत तो है साइन्टिस्ट तो इस चीज़ को नहीं पहचान सकेंगे जान सकेंगे लेकिन उन्होंने जो अपनी यंत्रों से जो खोजबीन की है उन्होंने पाया कि विश्व में जितनी भी न दिया है उनसे 25 गुना अधिक ऑक्सिजन जीने की शक्ती गंगा के जल में है इसलिए गंगा जल का बड़ा मेहत है और जब आदमी शरीर त्यागता है तो गंगा जल उसको एक टप का डाल दो तो तुरंती बिश्व भगवान की याद करता है कि ये बिश्व के चर्णों से आई हुई है उसकी परमगती हो जाती है अंतमता सोगता भगवान की याद करती हुए शरीर छोड़िआ है तो धन हो जाता है वह पराणि अब व्यास करेंगे जीवन भर तभी भगवान की अंतसमें में याद आती है और अंतसमें में याद बनी रही भगवान की तो निश्चित रूप से आप भगवान के धाम के वासी बन सकते हैं वैकुंट के वासी बन सकते हैं केवल कहने मातर से नहीं कि पिताजी का स्वर्गवास हो गया या वैकुंट सिदार गए कहने से नहीं कहने से काम नहीं चलता ओता आत्मा को तसलिद देने के लिए बोलते हैं ऐसे या उनको गए हुए प्राणी का सम्मान करने के लिए बोलते हैं ऐसे सीधा नहीं बोलते कि मेरा बाप मर गया बोलते हैं स्वर्गवास हो गया चिठ्थियों में लिखते हैं पिता जी का स्वर्गवास हो गया है फलाने दिन बारुआ है जरूर पदारना हरी कृष्ण हरी कृष्ण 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 हरी हरी हρι राम हरी राम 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 हरी हरी ये परमधरशमई महामंत्र भगवान को रिजानेका इसके नामों का जिन्ится हैं उनको ये प्रभाव मालूम है ये हमारी आत्मा को, हमारी भावना को निखारने के लिए बहुत बलशाली मंत्र है क्योंकि स्वैम भगवान की पवित्र नाम इसमें है Holy Name of God पवित्र नाम ही आपको पवित्र कर सकते हैं बागी तो कोई जरिया नहीं है जब कपड़े में मेल जमा हो तो साबुन चाहिए तो तुरंत साफ और उज्वल हो जाता है Sunlight साबुन हो एकदम उज्वल हो जाता है ऐसे ही आपको कोई ऐसा पवित्र परम शक्तिवान नाम चाहिए ज़ा भावना को उज्वल करे हमारे और हमारी भावना उज्वल होगी तब ही हम सुखी होंगे ये कभी नहीं भूलना हम जितनी गंदी भावना के होंगे उतने ही हम दुख में होंगे पूरी तरह पेन, एंग्जाइटीज काम, क्रोध मद, मोह मतसर, लाल, ये सब हमको सताएंगे चारतों से घेरेंगे ये छे दुश्मन कहा इनको सडरी पूर ये सबसे बड़े दुश्मन है हमारा पतन करने के लिए हमको राश करने, हमारा हराश करने के लिए हमको नरक तक लिए जाने के लिए इनसे बचना चाहिए यहाँ पर तीन गुणों का सत्रु एद्याय में भगवान स्री कृष्ण ने बहुत विशेज जोर दे करके अर्जिन को कहा है, बोला है, ग्यान उपदेश किया है, सरद्धा के भी से में बतलाया, कि सरद्धा जो इर्दय में होती है, सरद्धा का उद्धा होता है नाबी से, नाबी के इंदर से, इर्दय में आकर कि इसका फूल खिलता है, सरद्धा बल्वती होती है, सरद्धा के बिना प्रेम उद्धा नहीं होता, पहले सरद्धा उद्धा होती है, सरद्धा में प्रेम रूपी फल पकते हैं, फल लगते हैं, सरदा ही नहीं है आपको बगवान के परती या किसी के परती तो प्रेम कैसे उदय होगा फिर सरदा कैसे उदय हो ये भी समझ लेना चाहिए क्योंकि सरदा उदय होने के लिए हमको तत्य ग्यान चाहिए तत्य ग्यान से हमारी भावना उज्वल होती है एक माँ अपने बा, बेटे को, पुत्र को, छोटे बच्चों को बार-बार नाम ले लेके पुकारती है तो उनके प्रती बहुत इसने हैं पैदा हो जाता है जन्म के समय ना रहा हो, लेज़े बच्चा दो साल का, तीन साल का, चार साल का, आठ साल का डवलप जैसे जैसे बढ़ता है ऐसे ही और अधिक प्रेम बढ़ता है मा का, क्यों? क्योंकि उन बार-बार उसके नाम ले लेके दिन में सौ बार पुकारती है अरे बेटे, अरे रामलाल, अरे कृशनलाल, अरे जो भी नाम रख दिया हो, तो प्रेम उद्य होता है ऐसे कभी हम हरी को, अब उनके नामों से पुकारते हैं, तो हरी के प्रती हमारे एर्दे में प्रेम जागरी तो होता है प्रेम जागरी तो होता है तो फिर उनको जानने की कौशिश करते हैं जानने की कौशिश करते हैं भगवान को तो शास्त्रों को कंसल्ट करते हैं ग्यान प्राप्त करते हैं गुरुजी के चरणों में बैठते हैं जिनको अनवव हो गया है रिलाइजिशन हो गया है भगवान का आत्मा का साक्षातकार हो गया है भगवत साक्षातकार हो गया है ऐसे संतों के चरणों में जाके सर टेकते हैं कि हमको भी कुछ ग्यान मिले उस ग्यान से सरद्धा पैदा होती है जो अन्भावस महान आत्मा ने किया जिन्होंने तत्यों से उस इश्वर को पैचाना जाना वो ग्यान उपदेश करता है उनके वाक्यों में सरद्धा पैदा होती है गुरू के वाक्यों में फिर उन वाक्यों से प्रभु में सरद्धा पैदा होती है परमेश्वर में सरता पैदा होती है तवी तो भगवान स्री कृष्ण ने उपदेश किया तद्विधी प्रणी पातेन परीप्रशनेन सेवया उपदेख्षंती ती ज्यानम ज्यानिनस तत्वदर्शिना है अर्चुन तु मेरे किसी ऐसे भक्त की शरण में जा जो मुझे तत तुसे जानता हो वो तुझे ग्यान उपदेश करेगा जिस ग्यान को प्राप्त करके तु मुझे जान लेगा तो ग्यान से बगवान को जाना जाता है, सरदा पैदा होती है सरदा से प्रेम के हमकूर निकलते हैं प्रेम के फल पकते हैं, ब्रक्ष पड़े बेल फैलते हैं, प्रेम लता प्रेम की बेल, मीरा बाई जैसे गाती है अब तो प्रेम फैल गई अब तो बेल फैल गई, आनंद फल होई मेरो तो गिर्धर गोपाल दूसरों न कोई अभी तो गुरु को भी गिर्धर गोपाल के भीतर ही देख रही ही मीरा क्योंकि गोपाल के भीतर ही सब हैं सारे गुरु समाईत हैं, ब्रह्मा बिश्णू समाईत हैं सारा बिश्व ब्रह्मान समाईत हैं इसलिए तो अद्वत कहें के बोला भगवान को, कि सब कुछ तो उसके अंदर ही है, हम भी, आप भी, सारे पसूप, पंची, जल, तालाब, समुद्र, सब भगवान के अंदर हैं, तो गुरुजी भी भगवान के अंदर ही हैं, बार नहीं, मीरा कहती है कि मेरो तो गिर्दर गोपाल, दूसरो न कोई, जाके सिर्पे मोर मुकुट, मेरो तो पती सोही, संतन ढिंग, बैठ, बैठ, लोकलाज खोई, संतन के बीच में जाकर मेरा नाच ने लगी, भगवान के गुणगान करने लगी, तात मात भाई बंधू, आपनों ना कोई, मेरे तो गिर्दर गोपाल, दूसरों ना कोई, अस्वन जल सीच, सीच, अब तो छट पटाती है प्रभू से मिलने, बहुत बियोगी नहीं बन गई, भगवान के विरह में, भगवान से मिलने के लिए मीरा का हिर्दे छट पटाने लगा, तो छट पटाता है भगत मिलने को तो प्रेम के आशू मरते हैं मिलने के लिए कभी रुदन करता है कभी हसता है कभी कि महा भाव में चला जाता है मीरा भाई कहती है अस्वन जल सीच सीच प्रेम बेल बोई अब तो बेल फैल गई आनन्द फल होई मेरो तो गिर्धर गोपाल अरी मा मेरा तो गिर्धर गोपाल है और दूसरा कोई नहीं है भगवान की शरण में आये भगवान के पवित्र नामों का जाप कीजिए ये शरण मा आने का एक सीधा मार्ग है उन्हें कभी नहीं बिसा रहे बिसा रहे उठते बैठते सोते जागते नाते दोते खाते पीते चलते फिरते बच्चों को खिलाते कमाई करते कभी भगवान को नहीं बुलाई ये भगवान आपके इर्दे में आपके प्रतेक छोटे से छोटे भाव को भी भगवान पकड़ते हैं, मालूम है उनको, क्या आप क्या विचार कर रहे हैं, आपके कर्मों के विचारों के साक्षी हैं, पूरे विश्व के साक्षी भगवान हैं, आत्मा के अंदर वो विशेस्ता है, जो परमात्मा के अंदर ह परमिश्वर के अंदर है अंसरूप से जैसे सागर की बूंद में वोई गुण तत्व है जो सागर के अंदर है ये सागर सॉल्टी है ऐसे यो बूंद भी सॉल्टी है तरल है ऐसे ही हम बगवान के ये अंश है आत्मा है इसलिए गुण धर्म आमारा और आमारी प्यवर कॉंशियसनेस का बगवान से मिलता है एकदम लेन हम उस इस्तिति पर नहीं है हमाँ हम प्यवरिटी को खोच चुके इसलिए अभी बगवान को भी पहचानते नहीं है अब बगवान को दूर अपने आपको ही नहीं पहचानते और जीवन जीते हैं या तमोगुण में या रजोगुण में कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-कोई-क आहार का चेप्टर रखा भगवाने सत्रु अध्या के प्रारव में आहार भगवाने क्यों रखा? क्योंकि यह मनुष्य यह प्राणी यह पल्ची यह देवता यह देवियां यह ब्रह्मा बड़े-बड़े, सभी आहर के ही रूप है यह सारा हमारा शरीर, यह आहर का ही स्वरूप है जो जो आहर हमने किया, खाया पिया, वो यह तो डवलप हुआ है चाहे वो मा के गर्व के अंदर कुछ आहर मिला हो यह भार आने पर इस्तन पान करके मिला हो यह बड़े होने पर अन, जैसा भी अन खाया हमने अन खाया, बेजटेबल्स खाई, फ्रूट खाई, दूद पिया, माखन, मलाई खाई उसे से यह शरीर डवलप हुआ है तो प्रारम में टीचिंग देने वाली मा है वो पहला गुरू है समाज का, यह शरीर का बच्चे का, अपनी बच्चे का मा गुरू है जैसे जैसे माँ उसको खिलाती पिलाती है बच्चा खाता है, पीता है और बड़ा होता जाता है और उसकी भावना में वो जैसा भी खिलाती है वैसा जड़ पकड़ लेता है कि यही भोजन अच्चा है, मेरी माँ खिलाती है इसमें दोश क्या है? शुद्ध दूद है गाय का, पनीर है, मक्षन है, घी है, मिस्री है, गन्य का रस है, सुन्दर गेहूं की रोटिया है, बांसमती चावल है, खाखा के में शरीर खुश है परसन्नूँ, तो जो शुद्ध मा होती है, वो सतोगुनी भोजन खुद भी करती है, अपनी पती को भी करवाती है, और अपनी बच्चों को भी करवाती है, तो वो शरीर, उस परिवार के शरीर सतोगुन में प्रबल होते हैं, उनके भावना में, मन मस्तिस्क में, बुद्धी में सतोगुन प्रबल वस्थाम होता है, सतोगुन की परसंटेज हाई होती है, बगि रजोगुन नी लिए जिन घरों में बच्चों को वाइल एंटी फूड खिलाते हैं, बच्वन से ही कैकड़े का सूप पिलाओ, गव के बचड़े कटते हैं संसार में उचलते हुए, खिलाओ, कंचड़े बिच्चु खिलाओ, मक्खी मच्चर खिलाओ, टूना मचली खिलाओ, सूवर, तीतर, कबूतर खिलाओ, जैसे जैसे खिलाओ, खिलाओ, खिलाएंगे बच्चे को और खुद भी खाएंगे, ऐसे उस परिवार में शरीर पैदा होती हैं, वाइल एंटीू, वो दुख दाई है, वो रजोगुन और तमोगुन के अंदर वो परिवार बढ़ाओगा, वो अंदकार में भटकेगा, दुख पाएगा, बीमारियों में छट पटाएगा, अपने इस जन्म को भी खराब करेगा, और अगले जन्म को भी खराब करेगा, बच्चे दारू पियेंगे बड़े हो के, क्यों उनके पिता जी ने उनको सिखा दिया सारा, यह सीख गए, प बच्चे क्या करें, वो भी होई कर रहे हैं, और और अवरत क्या करें बेचारी, वो भी पीती है, लेकिन साइन्टिस्ट भी बहुत क्लोज में गए हैं, कि शराब, ज्यादा शराब पीने से, यह हमारे ब्रेन के सेल्स नस्ट हो जाते हैं, पूरी तरह, आदमी बिक्षिप पागल की तरह हो जाता है, जीते जी, ड्रंकार्ट, फिर भी वो कहते हैं, थोड़ी मात्रा में एक पैक जैसे लगा लिया, कीख है, उचीत है, लिए शास्तर तो वो थोड़ी मात्रा में भी अलाव नहीं करता, आइरवेद तो बिल्कुल अलाव नहीं करता, ना कोई पाओं को देने वाले और दुखों को देने वाले हैं, रजोगुण है ये, तमुगुण है, तमुगुण तो पूर्णतया विनष्ट कर देता है, नहीं, मनुष्य का ही नहीं, सभी प्राणियों का भोजन प्रकर्ति ने नियूक्त किया है, मनुष्यों के उपर दो विशे स्क्रपा बगवान की स्वयम की है उबदेश करते हैं शास्त्रों में बगवान ने गीता में काया कि पत्रम पुस्पम फलम तोयम यो में भक्तिया प्रैश्यति तद्हम भक्ति उपरतम अशनामी प्रियतात्मना जो मेरा भक्त प्रेम से मुझे कोई बेज़िटेबल पत्रम पत्ता गोभी पत्ते की सब्जियां बहुत तो आते हैं आप जानते हैं चोड़ाई पालग पत्ता गोभी पत्ते में सारी वेज़िटेबल आ गई हैं पुस्पम फूल फूल गोभी फूल गुलाब के फूल कमल के फूल कमल डंडी कमल ककड़ी यह सब सब्जियां बनती है पत्त्रम पुस्पम फलम फल सुन्दर फल तमाम फल हैं यह अन्वी फल है अन्वी फल है, ड्राइ फ्रूट से हैं, फ्रूट से हैं, यह सब फल है पत्रम, पुस्पम, फलम, तोयम, तोयम यह नि जल शराब नहीं बोला भगवाने, कि कोई बक्त मुझे शराब अरपन करे तो मैं स्वीकार करता हूँ, ग्रेंड करता हूँ, मैं भी पैग मार लेता हूँ, कि मेरे बक्त ने अरपन किया ने भगवान ने नहीं कहा, तोयम मिंस जल, जल के लिए बोला, शुद्ध जल यह शुद्ध लोग होते हैं, साथविक बुद्धी के लोग होते हैं, वो जल पान करते हैं, जल पीते हैं, ना कि शराब कोको कोला भी और पैपसी कोला भी, उनके लिए बीमारी का घरह नहीं पीते हैं, है ही, प्रूफ है, इस बात का ये न्यूयर्क सिटी के अंदर यहां के गवर्नर कितनी कौशिश मायर मयूर कितना कौशिश करते हैं इसको बंद करने के लिए कि ये सुगरी चीजे मत पियो पैपसी कोला, कोको कोला इसे डाइबेटिक्स परकड़ती है बीमारी आप है, बढ़ती है नहीं, तोयम, जल फिर दूद है, मक्षने, मलाई है, घी है दही है, अम्रित है पांच अम्रित का हाई अरवेद ने और शास्त्रों ने, पंचाम्रित दूद है, दही है, घी है मिश्री, गुड, कन्ये का रस है, मीठा ये सब अम्रित जल है ये पांच अम्रित है पंचाम्रित कहके बोला भगवान को औरपन करते हैं जिसे हमारी बुद्धी में गुसे कि जो चीज भगवान परमिश्वर स्वीकार कर रहे हैं, ग्रहन कर रहे हैं इसलिए उनको अम्रित का नाम दिया कि अम्रित है, ये मरते हुए को भी जिला देते हैं, ये नरक में जाते हुए को भी बचा लेते हैं ऐसी बुद्धी में पलेटा मार देते हैं शुद्ध कर देते हैं जो गव को आपने हरी गास खिला करके घर में पालाओ, प्रोट्रेक्शन दियाओ, जंगली जानवरों से बचायाओ, रखाओ, वो आपको और आप अपनी बच्छरे को जो दूद रिलीज करती है, वो दूद का बहुत महत्व है, उस दूद का पान करना चाहिए, पीना चाहिए, वो गुणकारी दूद लेकिन जिन गायों की डेरी में से, डेरियों में से, दूसरी पडोसी गायों को ले जा ले जाके काटा जा रहा है, और जो बच गई बैलेंस में, उनको अननेचुरल प्रकरत रूप से, एक लंबा इंजेक्शन दे करके, और थुनों में एलेक्ट्रिक मसीन की द्वारा, ज दूद में कहां प्रेम और कहां वो तत्व, जो तत्व एक सुन्दर पाली हुई गाय के दूद में होता है, याद रखिए जब मा भी अपने बच्चे को दूद पिलाती है, इस्तनपान कराती है, तब वो जिस हिसाब से भी इस्तनपान करा रही है, उसी प्रकार से उस दू और मन डवलप होते हैं, और भावना, इसलिए जो सच्चे इरदे की माता हैं, वो बच्चों को दूद पिलाते हुए, इस्तनपान, बोटल का दूद नहीं, अपनी इस्तन का दूद, तो दूद पीता है बच्चा, और एक हाथ में गोदी में बच्चा है, दूद पी रहा ह और दूसरे हाथ से उसके बालों में, उसके अंग-अंग पर सैल आ रही है, बालों में उली डाल रही है, वो प्रेम रिलीज कर रही है उस बच्चे को, वो उसका हिर्द है प्रेम भरा होगा, वो जीएगा जब तक, लिएन आज कल तो अस्पताल में पैदा होता है, शुरू कर देते हैं, वो भी मा के द्वारा नहीं, नर्सेज या दाई माई घर पर जो भी कोई अपने क्या बोलते हैं, नैनी रख लेते हैं, गर की जो सर्वेंट, लेडी, वो उनको गोड़गार के देती है, कि पीले, टाइम हो रहा है मुझे जानेगा, मेरा वक्त हो गय पीले, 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 नहीं कुवाम पड़, कैसे ही प्रेमेर्दे में, प्वपन पेगा बच्ची के, अहार का बड़ा महत्व है, हमारी शरीर जो ये दिखाई दे रहें, ये अहार के रूपे, ये अन्द में कोश है, शास्त्र पांच कोश्चों का वर्णन करते हैं, उसम पहला अन्द में कोश है, अन्द में कोश क्या है, ये हमारा शरीर, दूसरा प्राण में कोश है, जो हमारी ब्रीधिंग्स चलती है, प्राण वाईव अंदर जाती है, और अपान भार आती है, ये दूसरा है, ये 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 हम कहां पर पांच कोशों के परकोटे के बीतर बैठ हुई एक आत्मा है उसका वरणन करते हैं शाथ कि अन्न में कोश है पूरा छैपिट का पिर प्राण में कोश है इनका बहुत बड़ा-बड़ा महत्व है इनका आपकी सांसों का आपके प्राणों का चलने का क्या प्रियोजन है वो प्राण ऐसे ही काम करवा लेता है क्रोध में जब प्राण वायू पान अपान चलता है सांस लेते हैं और सांस छोड़ते हैं क्रोध में कुछ और रूप हो जाता है इनका बोजन करते हैं उस समय कुछ और रूप हो जाता है सोते हैं जब और रूप हो जाता है कईए कि प्राण में कोश ही आपके रूप को चेंज करता है आपके वातवन को चेंज करता है तो आपकी प्राण में कोश भी अन्न में कोश के बाद निर्मित हुआ बना है